तो यार आज के इस वीडियो में हम आपको जो यहाँ पर शेयर करने वाले हैं, आप यहाँ पर आसानी से देख सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले तो मैं आपको यह क्लियर कर दे रहा हूँ कि यार यहाँ पर जो भी आज बतलाऊंगा ना, अगर आपको नहीं समझ में आएगी तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिखकर जा सकते हैं। जी हाँ, सही सोचें कि यहाँ पर अगर आपको समझ नहीं आएगी तो आपको क्या करने है कि यार कुछ भी लिखकर वीडियो के नीचे जा सकते हैं। तो आज के इस टॉपिक में हम क्या-क्या चीज़ों को सामना करने वाले हैं, यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ हेटेरोसेक्सुअल, जिसको कहते हैं विषम लैंगिक, ओके, और इसके बाद हेमोसेक्सुअल जिसको कहते हैं समलैंगिक। और समलैंगिक के कई कैटेगरी होते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लेस्बियन, और इसके बाद गी, और इसके बाद बाइसेक्सुअल, और इसके बाद ट्रांसजेंडर, और इसके बाद इंटरसेक्स, और इसके बाद है टोम बॉय। तो ये सब होते हैं समलैंगिक के क्या होते हैं, कैटेगरी होते हैं। कैटेगरी यानी पद यानी श्रेणी होते हैं, ओके। तो आज के इस टॉपिक में हम ये सब चीज़ों को आज जानकारियाँ प्राप्त करने वाले हैं। ये सब जितने भी यहाँ पर दिख रहे हैं, ये सब के बारे में आज हम फुल डिटेल से जानकारियाँ देंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर विषम लैंगिक की। तो देखिए आगे क्या-क्या चीज़ों यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है इन सभी ग्रुप को हम क्यूर यानी L G B T I कहते हैं। अब बात आती है कि यार किन सभी ग्रुप को, तो यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं, इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, इन सभी ग्रुप को हम क्यूर यानी L G B T I कहते हैं, ओके। तो किन ग्रुपों को, तो यहाँ पर यहाँ से लेकर के और यहाँ तक कि जितने भी ग्रुप है ना, ये आपको क्यूर और L G B T I कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ तक ये और यहाँ तक ये सब जितने भी ग्रुप हैं ये आपको क्या कहलाएंगे, क्यूर L G B T I. यहाँ तक की बात आसानी से लगता है आपको आ चुकी होगी। तो आगे की बातों को हम चलिए जानते हैं कि आगे हम क्या जानने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हेटेरोसेक्सुअल, क्या है हेटेरोसेक्सुअल। तो यार हेटेरोसेक्सुअल यानी कह सकते हैं विषम लैंगिक। यार हेटेरोसेक्सुअल जो होता है ना वह विषम लैंगिक होता है। आप यहाँ पर परिभाषा देखें तो कुछ इस प्रकार की है, आपको डरनी नहीं है मेरे प्यारे साथी, ठीक है। यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि यार अलग अलग मेल यानी कह सकते हैं पुरुष और फीमेल यानी कह सकते हैं आपको तो महिला और आकर्षित होते हैं। यानी आप समझिए एक महिला है, क्लियर, और एक यहाँ पर क्या है पुरुष है। तो यह हम पी से दर्शाते हैं पुरुष और एम से दर्शाते हैं महिला। ये महिला पुरुष की ओर खिंचाती है, यानी कह सकते हैं जब इन दोनों के बीच क्या होता है, कह सकते हैं इन दोनों के बीच <clears throat> इन दोनों के बीच जब लव होता है तो यार महिला जो होती है ना ये पुरुष की ओर क्या होती है, आकर्षित होती है। तो महिला जो होती है वो किसकी ओर आकर्षित होती है, तो पुरुष की ओर आकर्षित होती है। लेकिन क्या होता है कि पुरुष भी मेल की ओर क्या होता है, आकर्षित होती है।
तो ऐसे लोग क्या होते हैं, ये आपको विषम लैंगिक कहलाते हैं। यह ना अब शुरू से ही आ रहा है कि यार मेल जो होते हैं पुरुष की ओर आकर्षित होंगे, यानी यह क्या है, एक प्राकृतिक होता है। देखिए मैं आपको यह भी क्लियर कर दे रहा हूँ, अगर मैं आपको नहीं भी बोलूँगा ना तो आप परिभाषा से समझ सकते हैं, क्योंकि मेरे साथ ही परिभाषा यानी जो नोट्स तैयार करते हैं वे आपको बहुत ही डेंजरस तैयार करते हैं। मैं नहीं भी बोलूँगा तो आप वीडियो को देखकर समझ सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसा लिखता हूँ यहाँ पर नोट्स। तो ये जो मेल है ये पुरुष की ओर आकर्षित होते हैं और ये पुरुष मेल की ओर आकर्षित होते हैं, यानी ये पुरुष मेल की ओर और ये मेल पुरुष की ओर आकर्षित होते हैं। तो ये आपको कहलाएंगे क्या, विषम लैंगिक, यानी इसमें जो मेल और फीमेल होते हैं ना ये अलग-अलग होते हैं, ठीक है, ये अलग है और ये भी अलग है, लेकिन ये इन दोनों का भी जब लव होता है तो क्या होता है कि ये दोनों आपस में क्या होते हैं, आकर्षित होते हैं, यानी अट्रैक्शन होता है, क्लियर। और यह शुरू से ही आ रहा है, यानी यह क्या है, एक प्राकृतिक है, ठीक है। तो आगे की बातों पर हम चर्चा करते हैं। तो यह आखिर आगे, अब आपको आगे की बातों को हम क्या देखते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर कह सकते हैं हेमोसेक्सुअल, यानी हेमोसेक्सुअल यानी अगर हिंदी देखा जाए तो यह होता है समलैंगिक। और इसका जो यहाँ पर डेफिनेशन जो है, जो परिभाषा है, यानी इसका जो उत्तर है कुछ इस प्रकार की, इसमें ना एक जैसे लोगों का लगाव होता है। कुछ लोग इससे बीमारी मानते हैं तो कुछ लोग नहीं मानते हैं। दोस्तों इस स्थिति में क्या होता है कि इनमें जितने भी लोग होते हैं ना, जिसे मान लेते हैं यहाँ पर समलैंगिक, अगर आपको परिभाषा समझ में आ गई होगी कि इसमें एक जैसे लोगों का लगाव होता है, तो अभी आपको यह समझ नहीं आएगी। जब इसके हम कैटेगरी बतलाएंगे, इसके जब हम कैटेगरी बताएंगे तो यहाँ पर इसके कैटेगरी कितने होते हैं, तो पाँच होते हैं। कौन कौन? तो समलैंगिक के जो कैटेगरी हम बतलाएंगे तो अब आपको क्लियर समझ में आएगा कि समलैंगिक आखिर होता क्या है। तो समलैंगिक का जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की होती है कि इसमें एक जैसे लोगों का क्या होता है, लगाव होता है। जैसे पुरुष है तो पुरुष की ओर क्या होते हैं, आकर्षित होते हैं। अभी हम आगे इन बातों पर चर्चा करेंगे। तो हेमोसेक्सुअल इसमें क्या होता है, इसका जो परिभाषा है आप आसानी से लिख सकते हैं। वीडियो को रोकिए और आप आसानी से लिखने का प्रयास कीजिए। तो हेमोसेक्सुअल अगर आपको यहाँ तक आई या नहीं आई, यानी इसमें एक जैसे लोगों का क्या होता है, लगाव होता है। तो कुछ लोग इसको कहते हैं कि बीमारी है और तो कुछ लोग कहते हैं कि यह नहीं, ठीक है। तो यार यह बातें अब हम समझते हैं इसके कैटेगरी। तो यहाँ पर जो कैटेगरी है, जो पहला कैटेगरी है वह यहाँ पर देख सकते हैं। यह आपको पहला कैटेगरी हेमोसेक्सुअल का, क्लियर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो कैटेगरी है वह है लेस्बियन। तो इस स्थिति में ऐसे लोग दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें मादा और मादा, जैसे यहाँ पर मैं आपको समझाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर लिखा गया है मादा और मादा को आकर्षित करती है, यानी एक महिला, ये है आपको महिला, एक है महिला और यहाँ पर भी क्या है, एक महिला है। ये महिला क्या करेगी कि महिला से क्या करने लगेगी, आपको करने लगेगी लव, यानी ये महिला महिला की ओर क्या हो जाएगी, आकर्षित होने लगेगी, ठीक है। तो ये महिला जो है वह महिला के क्या हो जाएगी, आकर्षित होंगी। और इस स्थिति में नर अच्छे नहीं लगते हैं। ये जो मेल होते हैं इनको पुरुष पसंद नहीं आते हैं। नर मादा आपको आता है या नहीं, नर यानी समझिए पुरुष और मादा यानी समझिए लड़की, ठीक है। तो यार मेल जो होते हैं ना, मेल की ओर आकर्षित होते हैं, तो ऐसे लड़कियां आपको कहलाती है लेस्बियन, ठीक है। लेस्बियन आपको समझ में आई कि नहीं आई, यानी कह सकते हैं कि इसमें मादा को आकर, यहाँ लिखा हुआ है इसमें मादा मादा को आकर्षित करती है और इस स्थिति में नर अच्छे नहीं लगते हैं, यानी पुरुष अच्छे नहीं लगते हैं। यह मानसिक रूप से होता है जो केवल लड़कियों में ही होता है। इसे हम समलैंगिक कह सकते हैं। समलैंगिक क्यों कह सकते हैं, क्योंकि एक जैसे लोगों में क्या है इनका, ओ सॉरी, यहाँ पर आप देख सकते हैं और थोड़ी सी यहाँ पर, हाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक जैसे लोगों में लगाव है, जैसे मेल है तो मेल की ओर क्या हो रहा है, आकर्षित हो रहा है। तो मेल जब मेल की ओर आकर्षित होंगे तो ऐसे लोगों को हम क्या कहेंगे, लेस्बियन। ये बात आपको समझ आई कि नहीं आई कि ऐसे लोग को क्या कहेंगे, लेस्बियन, ठीक है। तो यहाँ पर हम पेन के कलर चेंज करके दिलाते हैं। लेस्बियन किसको कहेंगे, जब लड़की लड़की को ही आकर्षित कर ले, यानी लड़की लड़की से मतलब बहुत लगाव रखे और लड़का पर मतलब ताके ही ना, क्लियर। तो ऐसे लोग क्या कहलाते हैं, लेस्बियन। तो यह बातें आपको आसानी से आ गई होगी। थोड़ी सी हम इसको क्लियर कर लेंगे, अन्यथा नहीं भी तो आगे चलिए देखते हैं क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, गी। अब गी क्या है, तो देखिए यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, इसमें नर नर को आकर्षित करते हैं, इस स्थिति में मादा खराब लगते हैं यानी महिला, और यह एक मानसिक रूप से केवल लड़कों में ही होता है, यह एक समलैंगिक है। तो समलैंगिक कैसे है, क्योंकि एक लड़कों लड़कों में क्या है आकर्षित, यानी एक जैसे लोगों में क्या है लगाव। तो एक जैसे लोगों में लगाव आपको क्या कहलाता है, समलैंगिक कहलाता है। अब आप समझिए इसको उदाहरण से। दोस्तों यहाँ पर एक क्या है, एक क्या है पुरुष, पी, पुरुष को हम पी से दर्शाते हैं, और यहाँ पर भी क्या है पुरुष, और यहाँ पर एक हम छाप देते हैं, यहाँ पर हम आपको यहाँ पर छाप दे रहे हैं महिला। समझिए यह जो है क्या है, एक महिला है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो पुरुष है, यह पुरुष बहुत लव लगता है, बहुत इसको बहुत पसंद है पुरुष। यह जो पुरुष होते हैं ना, यह पुरुष को बहुत पसंद करते हैं। जब घी आपको हो जाए तो क्या होता है कि इसमें बहुत क्या घी आपको मानसिक रूप से होती है, जो कि जन्म से ही होती है, ठीक है। तो यार यहाँ पर ऐसे लोग ना पुरुष को ही बहुत पसंद करते हैं और महिला पर तो यार ताकते ही नहीं है, मार तब थूकते हैं उस पर। तो यार घी में क्या होता है कि पुरुष पुरुष को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं हम पुरुष से ही क्या करेंगे, लव करेंगे, यानी कह सकते हैं शादी भी करेंगे, ठीक है।
तो इस स्थिति में क्या होता है कि महिला ना इनको अच्छे नहीं लगते हैं। तो गी में क्या होता है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें नर नर को क्या करते हैं, आकर्षित अट्रैक्शन होता है, यानी ये जो है पुरुष, ये पुरुष को ही क्या करते हैं, खींचते हैं, आकर्षित करते हैं, फंसाते हैं, ठीक है। तो इस स्थिति में क्या होता है कि मादा इनको खराब लगते हैं, क्लियर। तो यह जो है ये क्या होता है, लड़कों में केवल होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लड़की में क्या होता है, लेस्बियन, और लड़कों में यहाँ पर क्या होता है, गे, ठीक है। तो यह बातें आसानी से आई कि नहीं आई, तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं गी आपको आई कि नहीं है। अगर पुरुष पुरुष को ही बहुत चाहता है और मादा पर है मतलब थकता ही नहीं है, तो ऐसे लोगों को हम क्या कहेंगे दोस्तों, गी कहेंगे। क्या आपको क्लियर हुआ या नहीं हुआ? तो यहाँ पर अब हम आगे की बातों पर चर्चा करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, बाइसेक्सुअल। तो बाइसेक्सुअल जो है इसमें क्या होता है कि देखिए आपके सामने जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है कि इसमें नर नर से दोस्ती करते हैं और नर ना मादा से भी दोस्ती करते हैं। इस स्थिति में क्या होता है कि यह जो नर है, नर को हम यानी पुरुष है तो पुरुष को ऐसे करेंगे, और यहाँ पर भी क्या है, पुरुष है, और यहाँ पर एक क्या है, महिला है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाइसेक्सुअल में क्या होता है कि इसमें नर नर से दोस्ती करते हैं। यह जो पुरुष है ना, यह पुरुष से क्या करते हैं, बहुत ही दोस्ती करते हैं। ऐसे लोग पुरुष से भी दोस्ती करते हैं और क्या होता है कि नर यानी जो लड़का है वो मादा से भी दोस्ती करता है। यह जो है लड़की से भी दोस्ती करता है और लड़कों से भी दोस्ती करता है। तो अगर आपको वैसे लड़के मिल जाए जो बहुत लड़की को चाहता है और बहुत लड़कों को भी चाहता है, तो ऐसे लोगों को हम कहते हैं बाइसेक्सुअल। क्लियर? तो आपको यह समझ में आई कि यार वैसे लोग जो लड़की को भी बहुत पसंद करते हैं और लड़कों को भी बहुत पसंद करते हैं, तो ऐसे लोग आपको कहलाते हैं बाइसेक्सुअल। और यही नहीं, मादा में भी यही होता है कि मादा नर को बहुत चाहते हैं। जो मादा होते हैं, जो लड़कियां होते हैं, वे लड़कों को बहुत पसंद करते हैं, और लेकिन लड़कियां, वे लड़कियां भी लड़कों को क्या करते हैं, लड़कियों की भी क्या करती हैं, बहुत पसंद करती हैं। तो बाइसेक्सुअल में जो लोग होते हैं ना, वे आपको क्या होते हैं कि लड़का जो होता है लड़कों को भी पसंद करता है बहुत से। अगर लड़की आ गई तो लड़की की ओर चली जाएगी, अगर लड़की है तो अगर लड़का कोई आएगा तो उसकी ओर चली जाएगी। यानी इस स्थिति में इस इसमें क्या होता है कि यार जो लड़कियां होती हैं ना, वो लड़कों को भी चाहती है और लड़कियों से उतना ही चाहती है जितना लड़कों को चाहती है। और इसमें जो लड़के होते हैं ना, उतना ही जितने अपने दोस्त को चाहते हैं उतना ही उतने लड़की को चाहते हैं। तो बाइसेक्सुअल में यही होता है कि जो पुरुष होते हैं ना, वे आपको महिला को खूब चाहते हैं और पुरुष को भी बहुत चाहते हैं। दोनों में क्या होता है, बराबरी का लव होता है।
इस स्थिति में दोनों क्या हो लगते हैं, अच्छे लगते हैं। तो यह बात आपको आई कि नहीं है? अगर कोई व्यक्ति को नर भी अच्छा लगता है यानी पुरुष भी अच्छा लगता है और मादा भी बहुत अच्छा लगता है, तो ऐसे लोगों को हम कहते हैं बाइसेक्सुअल। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? तो बाइसेक्सुअल में जो लोग आते हैं, क्या आपको समझ आई? समझ आई हो तो यार वीडियो पर लाइक कर देना और आगे की बातों को हम देखते हैं कि आगे हम क्या चीज़ों को सीखने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैंने ऊपर लिखा था वो आ गया है ट्रांसजेंडर। यहाँ पर ट्रांसजेंडर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो ट्रांसजेंडर को हम क्या कहते हैं, किन्नर भी कहते हैं और दोस्तों हिजड़ा भी कहते हैं और हम छक्का भी कहते हैं। तो किन्नर कह सकते हैं और हिजड़ा और कह सकते हैं छक्का कि हम नाम से जानते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर इसमें जो क्या होता है ना, ये जो ट्रांसजेंडर जो होते हैं ना, इनको हम किन्नर, हिजड़ा और छक्का के नाम से जानते हैं। और इसमें लिंग अथवा योनि, अब बात आती है यार लिंग अथवा योनि आखिर होता क्या है। तो गाइस लिंग और योनि को समझना बहुत ही ईजी होता है। तो आप समझिए लड़कों में क्या होता है, लिंग होता है, और लड़कियों में क्या होती है, योनि होती है। तो वे जो किन्नर यानी हिजड़ा यानी छक्का जो होते हैं ना, उसमें क्या होते हैं, लिंग अथवा योनि नहीं होते हैं, उनमें केवल पेशाब का रास्ता होता है। तो ऐसे लोगों को हम कहते हैं ट्रांसजेंडर। यार आप देखे होंगे ट्रेन अथवा बाजारों में देखते होंगे कि यार वे लोग मतलब ताली बजाते हैं, तो वे लोग आपको क्या कहलाते हैं, ट्रांसजेंडर। यानी ऐसा समझिए ना कि जिसमें केवल पेशाब का रास्ता हो और उसमें लिंग अथवा योनि कुछ नहीं हो। ठीक है दोस्तों, शारीरिक बनावट होती है बट उसमें ना केवल और केवल पेशाब का रास्ता होता है। आप समझ, यहाँ पर आप समझ पाए या नहीं पाए, तो अगर आपको समझ आ गई हो तो हम आगे की ओर चर्चा करते हैं। किन्नर आपको आई कि नहीं आई कि ऐसे लोग जिसमें योनि अथवा लिंग नहीं होती है, जिनमें केवल और केवल पेशाब का रास्ता होता है, तो ऐसे लोग आपको क्या कहलाते हैं, ट्रांसजेंडर। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे जो है कुछ इस प्रकार की है। लास्ट और अंतिम है इंटरसेक्स। इन कैटेगरी में जो लोग आते हैं ना, देख सकते हैं, इन लोगों के पास योनि अथवा लिंग दोनों होता है। आ समझें, यहाँ पर आप समझें कि वैसे लोग, यहाँ पर एक लड़का है, इसके पास या कोई लड़की या कुछ भी हो, इनको इनको पास ना योनि भी होता है और लिंग भी होता है। जो कह सकते हैं जो लड़कों के पास होता है वो भी होता है इनको पास, और जो लड़की के पास होता है वो भी आपको होता है। क्लियर? यानी इंटरसेक्स में जो लोग आते हैं ना, ऐसे आपको कम देखने को मिलेंगे। तो वैसे लोग जिनमें लिंग अथवा योनि दोनों हो, तो ऐसे लोगों को हम क्या कहेंगे, इंटरसेक्स कहेंगे। आपको क्लियर हुआ या नहीं हुआ?
आपको आई कि नहीं आई कि ऐसे व्यक्ति जिनमें क्या हो, योनि भी हो और लिंग भी हो, तो ऐसे लोगों को हम क्या कहेंगे, इंटरसेक्स। यहाँ पर बात आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो यह बात अगर आपको समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आगे की बातों को हम देखते हैं। जो अंतिम चीज़ था वो क्या था, तो अंतिम जो चीज़ था वह था आपको कह सकते हैं, हम्म, यहाँ पर था इंटरसेक्स, तो हम देख लिए, और टोम बॉय अब देखना है। अब टोम बॉय आखिर होता क्या है, इसको हम चलते हैं नीचे की ओर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और टोम बॉय को हम समझते हैं। यहाँ पर क्या होता है टोम बॉय, दोस्तों इसमें क्या होता है ना कि इसमें जो लड़कियाँ होती है ना, इसमें जो लड़कियाँ होती है लड़कों की तरह रहना पसंद करती है। एग्जाम्पल समझिए, आप बहुत लड़कियों को आप देखे होंगे कि वे शर्ट और जीन्स पहनना पसंद करते हैं। तो शर्ट और जीन्स जो होता है वो लड़कों की होती है और तो लड़की की भी होती है। तो वे क्या करती है ना, ऐसे स्थिति में इस टोम बॉय में क्या होता है कि इनमें जो लड़कियां होती है ना वे लड़कों की तरह रहना पसंद करते हैं, और इसमें जो लड़का होते हैं वे लड़कियों की तरह रहना पसंद करते हैं। तो यह आपको कहलाता है टोम बॉय। तो यार यह थी आपकी छोटी मोटी जानकारियाँ। यह मैं हूँ pappu bhai, ठीक है। अब अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो यार लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को दबा लेना, ठीक है। तो यह वीडियो आपको समझ आई हो या नहीं, आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। मिलता है आपका भाई नेक्स्ट वीडियो में और next time. Bye bye, take care, best of luck. बने रहें और जुड़े रहें और आपका प्यार हमेशा सपोर्ट करता रहेगा।